Hey, hi everyone, welcome back to my channel Sony's Kitchen Highlights. आज की Sony's Kitchen Highlights में है egg korma. Egg korma normal egg curry से थोड़ी हटके है, बहुत ही टेस्टी सिल्की ग्रेवी के साथ रेस्टोरेंट स्टाइल की रेसिपी है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं।
आज के इस अंडे की रेसिपी को बनाने के लिए मैंने सात उबले हुए अंडे लिए हैं। हमेशा की तरह अंडों में इस तरीके से कट लगाएँगे जिससे कि अंडे को फ्राई करते समय ये फूटेंगे नहीं। अब हम एक पेस्ट बनाएँगे जो कि इस रेसिपी की जान है, जिससे कि हमारी जो ग्रेवी है सिल्की स्मूथ बनती है, वो है खसखस और काजू की पेस्ट। मैंने यहाँ पर डेढ़ बड़ा चम्मच खसखस और सात से आठ काजू को भिगो करके रखा था। ये दो इंग्रेडिएंट आपको ज़रूर से लेनी है। चार हरी मिर्च मैं ले रही हूँ और थोड़ी सी धनिया पत्ता लेंगे। अब इसका एक स्मूथ सा पेस्ट बना लेंगे। पहले से खसखस और काजू आप भिगो कर रखेंगे ना, ये अच्छे से पिस जाएँगे, बिल्कुल स्मूथ हो जाएँगे। देखिए, अब कढ़ाई में मैंने लिया है दो बड़े चम्मच तेल, थोड़ी सी हल्दी पाउडर और थोड़ी सी नमक डालेंगे। अंडों को सबसे पहले फ्राई करेंगे। इस रेसिपी के लिए अंडों को आप बहुत ज़्यादा ब्राउन ना करें, जस्ट हल्का सा फ्राई करें जिससे कि इसके ऊपर एक हल्की सी गोल्डन सी कलर आ जाए। बस उतना ही हमें करना है, बहुत ज़्यादा ब्राउन नहीं करनी है, ज़्यादा फ्राई नहीं करनी है। देखिए ये अंडे फ्राई हो चुके हैं, इन्हें मैं निकाल लेती हूँ। अब इसी तेल में हम ग्रेवी भी बना लेंगे, अलग से तेल और नहीं डालना है हमें। तो इसमें मैं डालूंगी आधी छोटी चम्मच जीरा, साथ में एक दालचीनी का टुकड़ा और तेज़पत्ता डालेंगे। खड़े मसाले भी बहुत ज़्यादा हमें नहीं डालनी है, बस जीरा को चटकने देते हैं। और यहाँ पर देखिए मैंने दो बड़े साइज़ के प्याज का पेस्ट बना कर रखा है। वैसे तो मैं प्याज का पेस्ट इतना नहीं बनाती, प्याज को मैं कद्दूकस करके लेती हूँ या फिर बारीक काट कर, लेकिन इस ग्रेवी के लिए हमें प्याज का पेस्ट ही बनानी है क्योंकि ग्रेवी हमें बिल्कुल स्मूथ चाहिए। और प्याज को इस तरीके से ब्राउन कैरमलाइज होने तक हमें भूनना है मीडियम फ्लेम पे। अब इसमें हम डालेंगे एक बड़ा चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट। अच्छे से भुनेंगे अदरक लहसुन को भी प्याज के साथ, जिससे कि इसकी भी कच्चापन निकल जाए। थोड़ी देर अदरक लहसुन भूनने के बाद अब हम इसमें हमारा रेडी किया हुआ काजू और खसखस का पेस्ट डाल देंगे। अब क्योंकि ये खसखस और काजू का पेस्ट है तो थोड़ी बहुत ये तले पे लगेगी, कंटिन्यूसली चलाते हुए पकाएंगे सिर्फ दो मिनट के लिए, क्योंकि खसखस को ज़्यादा भुनेंगे तो टेस्ट ख़राब हो जाती है। दो मिनट के बाद तेल अलग हो जाएगी इसमें से, फिर हम इसमें कुछ पाउडर मसाले डालेंगे। तो फ्लेम को लो पे कर देंगे। सबसे पहले आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, साथ में डालेंगे दो छोटे चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक छोटी चम्मच कश्मीरी रेड चिली या देगी मिर्च पाउडर डाल सकते हैं, दो छोटी चम्मच धनिया पाउडर डालेंगे और एक छोटी चम्मच जीरा पाउडर डाल देंगे। अब ये सारे पाउडर मसालों को अच्छे से मिला लेंगे। फ्लेम को लो पे ही रखें, नहीं तो पाउडर मसाले जल सकते हैं।
अभी आप देख सकते हैं मसाले जो है बहुत अच्छी सी एक दानेदार सी टेक्सचर की हो गई है। तो लो फ्लेम पे ही मैं इसमें दही ऐड करूँगी। आप चाहे तो फ्लेम को ऑफ करके दही डाल सकते हैं। आधा कप दही लेंगे, दही को अच्छे से फेंट कर डाल ले और खट्टा दही ना ले, बहुत ज़्यादा खट्टा होगा तो टेस्ट ख़राब होगी ग्रेवी का। फ्रेश दही ले और हमेशा ग्रेवी में दही डालने से पहले दही को अच्छे से फेंटे, ऐसे करने से ग्रेवी में दही फटेगी नहीं। देखिए दही अच्छे से इसमें मिक्स हो चुकी है और दही डालने के बाद कंटिन्यूसली चलाते रहना होगा, जिससे कि दही फटेगी नहीं और ग्रेवी बिल्कुल सिल्की स्मूथ बनेगी। अब हम इसमें स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे और आप देख सकते हैं ग्रेवी बिल्कुल स्मूथ है और बिल्कुल सिल्की लग रही है। इसमें दही सारे मसाले अच्छे से मिक्स तो हो गए हैं, लेकिन इन्हें पकाना बहुत ज़रूरी है। दो मिनट के लिए ढककर लो टू मीडियम फ्लेम पे मसालों को पका लेते हैं। अब आप देख सकते हैं मसालों में से तेल अलग हो गई है और जो ये ग्रेवी थी जो बहुत अच्छे से गाढ़ी हो चुकी है, क्योंकि अच्छे से अभी पक चुकी है। अब हम इसमें पानी ऐड करेंगे, लेकिन हमें ठंडा पानी बिल्कुल नहीं डालना है, गर्म पानी ही इस वक्त आपको ऐड करनी होगी। एक बार मिक्स करेंगे और फिर चेक करेंगे ग्रेवी को। अगर ज़्यादा गाढ़ा लगेगा थोड़ी सी और पानी डाल देंगे। ग्रेवी की कंसिस्टेंसी को चेक करते हुए आप पानी ऐड कर सकते हैं जितनी इसकी रिक्वायरमेंट होगी। वैसे भी इसमें काजू और खसखस का पेस्ट है तो ग्रेवी थोड़ी सी गाढ़ी ही रहेगी। अंडे डालने के बाद थोड़ी देर हमें और पकानी है, इतने में ग्रेवी गाढ़ी हो जाएगी। देखिए मैंने कुछ इस तरीके का ग्रेवी रखा है, यानी कि इतना पतला रखा है। दो छोटे चम्मच चिकन मसाला पाउडर डाल रही हूँ, अच्छे से मिला लेंगे इसे और इस ग्रेवी में एक उबाल आने का वेट करेंगे। वैसे तो हमने इसमें गर्म पानी डाली है तो जल्दी उबाल आ जाएगी, फिर भी चलिए इसे ढक देते हैं जिससे कि इसमें जल्दी से उबाल आएगी और गैस की भी बचत होगी। देखिए ग्रेवी में उबाल आ चुकी है। अब फ्राई करके रखे हुए अंडे भी इसमें ऐड कर देंगे। अंडे डालने के बाद भी दोस्तों हमें बीच-बीच में चलाते रहना होगा, नहीं तो काजू के पेस्ट की वजह से ग्रेवी जो है तले पे लग सकती है। मैंने तो नॉनस्टिक कढ़ाई का इस्तेमाल किया है, आप अगर स्टील कढ़ाई का इस्तेमाल करते हैं इस चीज़ का खास ध्यान रखें कि बीच-बीच में आपको चलाते रहने होगी। अब हम बस तीन से चार मिनट के लिए लो टू मीडियम फ्लेम पे इन्हें पकने देंगे। और फिर देखिए कितनी सुंदर ग्रेवी रेडी हुई है, तरी बिल्कुल ऊपर आ चुकी है, दिखने में बहुत ही सुंदर लग रही है दोस्तों और खुशबू भी बहुत अच्छी आ रही है। अंडा आप देख सकते हैं बिल्कुल सॉफ्ट है क्योंकि हमने इसे ज़्यादा नहीं फ्राई किया है।
फाइनली एक छोटी चम्मच भुना हुआ और क्रश किया हुआ कसूरी मेथी डालेंगे। अच्छे से मिला लेंगे। इसमें एक और इंग्रेडिएंट जाएगा, बने रहिए दोस्तों। अभी ये पककर तैयार है। अब हम क्या करेंगे ना, फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे। फ्लेम को ऑफ़ करने के बाद इसमें ऐड करेंगे क्रीम। आप फ्रेश क्रीम डाल सकते हैं या फिर जो दूध पर जमी हुई मलाई होती है उसे फेंट कर डाल सकते हैं, लेकिन मलाई ताज़ी होनी चाहिए। वैसे कच्चे दूध में से भी फ्रेश क्रीम निकाला जा सकता है घर पर। दूध को आप पाँच से छः घंटे के लिए कच्चा दूध को किसी भी बर्तन में डालकर फ्रिज में रख दीजिए, ऊपर क्रीम बैठ जाएगी तो उसे आप यूज़ कर सकते हैं। और यहाँ पर हमारी अंडा मलाई करी बनकर तैयार है। बिल्कुल सिल्की स्मूथ रेस्टोरेंट स्टाइल की ग्रेवी है, दिखने में जितनी सुंदर, खाने में उतनी ही टेस्टी। और ये अंडा मलाई करी ना नान रोटी पराठे के साथ तो बहुत अच्छी जाती है। वैसे राइस के साथ भी कुछ बुरा नहीं लगता है, बहुत अच्छी टेस्ट है इसकी। ज़रूर ट्राई करें इस रेसिपी को और कमेंट में बताना ना भूलें कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी, क्योंकि आपकी कमेंट्स मुझे मोटिवेट करती है ऐसे ही और भी अच्छी रेसिपीज़ आप तक पहुंचाने के लिए। अगर ये रेसिपी आपको किसी भी रीज़न से अच्छी लगी है तो वीडियो को प्लीज़ लाइक कर दीजिए, क्योंकि फ्री में लाइक हो जाती है। शेयर कीजिए ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को ताकि और भी लोग तक हमारी वीडियो पहुँच सके। और अगर इस चैनल पर आप न्यू हैं, पहली बार आए हैं, तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन क्लिक करके रखें ताकि आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। चलिए मैं मिलती हूँ आपसे एक और नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए bye bye and take care, thanks for watching.